राश्ट्रिये शेक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत की केंद्रिये शेक्षिक प्राध्योगी की संस्थान द्वारा प्रस्तु थे ज्यान और मनोरंजन से भरपूर धनी कारेक्रमों की शंखला तेनाली राम की कहानिया आये सुनते हैं कहानी तेनाली राम की सूजबूज एक रात राजा कृष्णदेव राय ने सपने में एक बहुत सुन्दर महल देखा जो आस्मान में जूल रहा था अगले दिन दर्वार में वोस विचित्र महल की सुन्दरता का बखान करने लगे आस्मान में उड़ते महल की दीवार रत्नों से जड़ी हुई थी सभी कमरे जगमगा रहे थे सच महराज हां आश्चर्य जनक बात यह थी कि उस महल में जब भी कोई प्रकाश के बारे में अगर सोच भी लेता तो तुरंट पूरा महल जगमगा उठता और अगर कोई अंधेरा चाहता तो सोचने भर से महल में अंधेरा हो जाता तब तो महराज पूरी दुनिया में ऐसा महल मुश्किल से ही होगा नहीं भी होचकता है महराज क्यों नहीं हो सफता तेनाली, हमारा खजाना हीरे जवाहराज धन दौनत से भरा पड़ा है, हमारे रज्य में कुशल कारीगरों की भी कमी नहीं है, हम ऐसे शांदार महल का निर्मान करा सकते हैं परंतु महराज, आसमान में जूलता महल, ये तो सपने की बात है, आप पो हम कुछ नहीं सुनना चाहते तेनाली रामा, महराज मैं, मंत्री जी, आग्या दीजे महराज हम अतिशीगर, सपने में देखा हुआ महल, बनवाना चाहते है, जो आग्या महराज महाराज कहो तेनाली यदि आग गया हो तो एक बात कहूँ अवश्य अवश्य कहिए तेनाली रामा महाराज स्वप्न महल में बहुत सारी स्वर्ण मुद्राएं खर्च हो जाएंगी सारा राजकोष खाली हो जाएगा महाराज अभी हमें अपनी प्रजा की भलाई पर धन खर्च करना चाहिए महामारी और अकाल के कारण प्रजा की दशा पहले से ही बहुत देनी है जनता इतने खर्च का भोज नहीं उठा पाएगी महाराज तेनाली रामा हमें प्रजा की चिंता तुम लोगों से ज्यादा है किन्तु महाराज परन्तु हम अपना ये विशेश महल अवश्य बनवाएंगे इसी समय सारे प्रबंध किये जाए यह हमारा आदेश है जैसी आपकी आग्या महाराज मगर ऐसा महल बनेगा कैसे जब महाराज कह रहे हैं तो अवश्य बनेगा तेनाली राम ने महाराज की अनूठी जिद देखी तो वो असमंजस में पड़ गए और फिर उन्होंने इस समस्या का समाधान निकालने का निर्ने किया अगले दिन दर्बार का समय था होशिया खबरदाग विजे नगर के महाराज धिराग कृष्ण देव रारे गर्भार में पधा नहें है महाराज की आज की कार्यवाही आरंभ की जाए महाराज व्यवधान के लिए ख्यमा चाहता हूं एक व्रिद्व्यक्ति आप से मिलना चाहता है महाराज बड़ा दुखी प्रतीत होता है ले आओ उन्हें जोआ क्या महाराज महाराज मुझे न्याय चाहिए महाराज की चाहिए अपनी समस्या बताएं महाराज मेरा सब कुछ लुट गया मैं बरबाद हो गया साफ साफ बताएं बात क्या है आपकी समस्या का हल अवश्य होगा रो ये मत मेरा सारा धन राज के दौरा लुट लिया गया आप ही बताएं मैं बुड़ा आदमी अपने परिवार का वालन पोशन कैजे करूँ ना महाराज क्या हमारे किसी अधिकारी या सैनिक ने आपको हानी पहुचाई है किसने क्या ऐसा अन्याय महाराज पहले मुझे वचन दीजिए कि आप सच्चाई जानने के बाद मुझे डंड नहीं देंगे मैं आपको वचन देता हूँ बताईए आपके साथ न्याय होगा मान्यवर आप केवल उस व्यक्ति का नाम बताएं हमें ये बिल्कुल स्विकार नहीं कि राज्य का कोई अधिकारी या कर्मचारी प्रजा के साथ इस प्रकार का व्यवहार करें बताईए किसने क्या यह अन्याय महराज मैंने कल राद एक बयानक सपन दीखा तो बोलिए चुप क्यों हो गए सपन में आप आप महराज आप सोयम अपने सैनिकों के साथ मेरे घर में गुचाएं यह महराज के साथ कैसे बात मैं जैनिकों के साथ फिर आपने मेरे जीवन भर की कमाई मेरे धन और जेवरों के संदूक को लूट लिया वारा मैंने ऐसा किया ठीक से याद कर लो तुम्हें जरूर धोखा हो रहा है नहीं महराज मत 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 सच कह रहा हूं मैंने हाथ पहर जोड़े बहुत मिन्नते की गिल के आया मेरे बच्चों ने आपको रोका विरोध किया पर पर आपने एक न सुनी पर क्या हूआ मेरे आगों के सामने आप मेरा सारा धन लूट कर चले आए अब आप ही बताए माहराज मैं कैसे जीवन निर्वा करूंगा मैं अपनी पेहन बेटी की शादी कैसे करूंगा मेरे साथ खोर अण्याय हुआ है मुझे इंसाफ चाहिए आप पागल हो गए हैं आप पागल हो गए हैं आपने सपना देखा सिर्फ सपना सपने और सच्चाई में बड़ा अंतर है कभी सपने भी सच होते हैं क्या महराज यही बात तुम्हें आपको समझाना चाहता हूँ कि सपने कभी सच नहीं होते क्या मतलब महराज जैसा महल आपने सपने में देखा है वैसा ही महल वास्तम में बना पाना कठीन ही नहीं नामुम्किन है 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 मेरे सपने के महल की बात आप कैसे जानते हैं कौन है आप महराज मैं हूँ आपका सेवा कौन तब उस व्रिध्ध व्यक्ति ने अपनी नकली दाड़ी मुझ हटाई तो सब चौक गए वो व्रिध्ध और कोई नहीं बलकि तेनाली राम थे जिनोंने भेश बदलकर महराज को सही राह पर लाने के लिए सब नाटक रचा था दर्बारी भी तेनाली राम का असली रूप देखकर चकित रह गए महराज ने तेनाली राम को सामने देखा तो सब समझ गए वो बनावती गुस्से से बोले अच्छा तो तेनाली रामा ये आप हैं महराज आप पहले ही मुझे दंड ना देने का वचन दे चुके हैं तेनाली रामा महराज हम आपको दंड कैसे दे सकते हैं आपने तो हमारी आखें खोल दी महराज आपको समझाने के लिए मेरे पास कोई और उपाय नहीं था हमें अपने भूल का एहसास हो गया है तेनाली रामा हम आपसे बहुत प्रसंद हुए मंत्री जी आग्या महराज तेनाली रामा को ऐसी सूजबूज के लिए चांदी की एक हजार महरों का पुरसकार दिया जाए जैसी आपकी आग्या महराज महराज की जैओ तेनाली राम की कहानिया इस शंखला के अंतरगत अभी आपने सुना ये कारिक्रम विशे सैयोजन अख्तर हुसेन आलेक नेहा कारिक्रम नर्देशन प्रभुदे आलखटर कलाकार जैमिनी कुमार मंजु मैनी राम मैनी कीमती आननत सुनी लोहिया और हरदीप तक्नीकी नियंत्रण पुष्पलता कुमार तक्नीकी समन्वय स सती श्लाडे, ध्वन्यंकन दीपक पांडे, नर्मान सहयोग दावुदे आलचत्रुवेदी तथा नर्मान इवं प्रसुती रमेश रानी शर्मा